हेलो फ्रेंड्स माथूर क्लासेज में आपका स्वागत है पिछले वेडियो में अपने सेकिंड एर का चप्टर पढ़ा था त्री फेज इंडेक्शन मोटर उसके अंदर अपने पढ़ा था सिंक्रोनस स्पीड और रॉटर स्लिप स्लिप के बारे में अपने पढ़ा था इक भी स्लिप का फॉर्मूला क्या होता है और रॉटर फ्रिक्वेंसी के बारे में पढ़ा था इक भी रॉटर फ्रिक्वेंसी का फॉर्मूला क्या होता है सिंक्रोनस स्पीड का फॉर्मूला अपने देखा था ns वराबर 120 f upon p rotor slip का formula देखा था s वराबर ns minus nr upon ns अगर percentage में निकालते हैं तो इसको 100 से multiply करते हैं और तीसरा अपने पढ़ा था rotor frequency के बारे में कि f r वराबर s into f इनके बारे में अपने पिछली वीडियो में पढ़ा था इसके बारे में आपको देखना है तो नीचे दी गई लिंक को open करके आप देख सकते हैं आज अपन पढ़ेंगे rotor, copper, loss के बारे में rotor, copper, loss के बारे में आपन पढ़ेंगे जिसको हिंदी में अपन कहते हैं rotor, tumbre, sheti लॉसेज के बारे में अपने पहले भी मोटर और जनरेटर वाला चेप्टर पढ़ा था DC मोटर और DC जनरेटर वाला उसमें अपने लॉसेज के बारे में अपने पढ़ा था कि इसके अंदर हपन पढ़िए ROTER, COPPER LOSS किसे कहते हैं किसे कहते है कि ROTER के अंदर होता है चालक और winding होती है उसके अंदर प्रति रोथि के कारण क्या है कि विद्ध़ शति होती है तो उसको अपन ROTER ताम्र शति कहते हैं इसकी अपन definition लिख लेते है क्या लिखते हैं, रॉटर, चालकों या वाइंडिंग्स के प्रतिरोध के कारण होने वाली श्यती, रॉटर, तामरी श्यती, कहलाती, अब प्रतिरोध आपको पाया है कि प्रतिरोध की यूनिट क्या होती, आप सभी वो पता है कि प्रतिरोध की यूनिट ओम होती, क्या होती है, प्रतिरोध की यूनिट ओम होती है, तो कॉपर लॉसेज की विए डेफिनेशन हो गई, अब इसका फॉर्मूला देख लेते हैं, कि रॉटर कॉपर लॉसेज का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई टी एन एस इंटू एस ये इसका फॉर्मूला होता है, किसका फॉर्मूला होता है, रॉटर कॉपर लॉस का, अब इसके अंदर एस क्या है, अंशियर स्लीप है, इसकी देखते हैं कि किस में नापते हैं, आरपी एम में नापते हैं, या आरपी एस में भी अपन इसको नाप सकते हैं, टी क्या है, टी है मोटर द्वारा, मोटर द्वारा, विक्सित, टॉर्क है, किस में होता है टॉर्क, न्यूटन, मिक्टर में है, टॉर की यूनिट क्या होती है, न्यूटर मिक्टर में होता है, S हो गया आपने पास, N S क्या है, N S होता है, सिन्क्रोनस स्पीड, सिन्क्रोनस गती, यह भी किसमें होती, RPM में होती, RPM में, यह भी होती, RPM या RPS, या RPS, Revaluation per second, यह होती है, इसका सुत्र, अब यह सुत्र ही देड़ा, तो अपने ग्याद कर लिया, अब इसके में ग्याद करने के लिए, अपन को Torque भी चाहिए, तो Torque किसे कहते हैं, अपन टॉर्क के बारे में अपन देखते हैं, यह है Torque, T-O-R-U-U-E, Torque, यह अपने छोटी क्लासों में भी देखा, एक भी Torque किसे कहते हैं, कि कई बच्चे पहले छोटे होते थे, तो बच्चे होते थे, तो एक धागा लेके पत्थर बान के उसको अपन गोल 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 गुमाते थे, तो वो क्या है कि Torque वाले इस्तती में गुमावल पैदा होता था, उसे अपन टॉर्क कहते हैं, तो Torque किसे कहते हैं, किसी इंडेक्शन मोटर का Torque वह गुमावल है, जो मोटर की साट के द्वारा किसी लोड पर आरोपित किया जाता है, Torque कहलाता है, अपन टॉर्क के डेफिनेशन भी लिख लेते हैं, क्या है किसी इंडेक्शन मोटर का, मोटर का Torque वह गुमावल है, जो मोटर की साट के द्वारा किसी लोड पर आरोपित, किया जाता है, वह टॉर्क कहलाता है, अब टॉर्क के यूनिट क्या होती है, या अपन यूनिट के या इसको कहते है मात्रक, तो टॉर्क का मात्रक क्या होता है, टॉर्क का मात्रक, टॉर्क का मात्रक क्या होता है, न्यूटन मीटर, न्यूटन, टॉर का मात्रक या टॉर्क की यूनिट क्या होती है न्यूटन मिटर होती है अब इसमें अपने देखते हैं टॉर का फॉर्मूला क्या होता है तो डिसी मोटर में तो क्या था कि टी प्रपोर्शनल टू फाई आई ए था पर इसके अंदर जो होता है फॉर्मूला एसी मोटर म है तो इसका देखते हैं टी एस एच एस एच टी एस एच मतलब के साफ्ट पर टॉर क्या होता है भी एच पी इन्टू 60 इन्टू 735 पॉईंट पाँज अपॉन 2 पाइण बी एच पी का मतलब क्या होता है ब्रैक हो पावर और 735.5 into 60 upon 2 pi N N क्या है? गुर्णन गती है BHP उत्पनाश में सकती है T H H शाब 2 टॉर्क है Newton-meter में और T टॉर्क है अपने देख लेते हैं इसके बारे में क्या है? देखते हैं T क्या है? टॉर्क टॉर्क की यूनिट क्या होती है? Newton-meter टॉर्क की यूनिट क्या होती है? Newton-meter फिर इसमें क्या है? T SH T SH T SH क्या है? Soft-torque Soft की है? Torque इसकी यूनिट भी Newton-meter होती है आपको पता ही है BHP Break Horse Power BHP BHP का मतलब Break Horse Power इसको हिंदी में कहते है उत्पन अश्व शक्ति HP का मतलब क्या होता है? HP यानि की Horse Power अश्व शक्ति और BHP का मतलब हो गया उत्पन Horse Power Break Horse Power N क्या होता है? गुणन गती N क्या है? गुणन गती गुणन गती हमेशा किस में होती है? RPM में होती है RPM में होती है गुणन गती तो अभी इसका फॉर्मूला क्या हो गया? T, SH बराबर BHP इन्टू 60 इन्टू 7 35.5 अपॉंट 2 पाई N T क्या है? टॉर्क है? T, SH क्या है? साफ्ट टॉर्क है? BHP क्या? अश्व उत्पन अश्व सकती N क्या है? गुणन गती है अब इन सब की युनिट भी अपन को याद रखनी पड़ती है अब अपन देखते हैं कि इंडेक्शन मोटर के रोटर में पावर फेक्टर की गणना में भी लिया जाता है इंडेक्शन मोटर के रोटर में क्या है? पावर फेक्टर भी निकालना पड़ता है तो उसके लिए टॉर्क क्या होता है? कि T बराबर 5 I R पॉज 5 इसके बाएर में इसमें क्या है इंडेक्शन मोटर के पावर फेक्टर में भी इंडेक्शन मोटर के I N D U C T इंडेक्शन मोटर में रोटर के पावर फेक्टर की भी गढणा की जा सकती है तो इसका फॉर्मूला क्या होता है T प्रपोस्नल टू फाई I R कॉज फाई अब प्रपोस्नल टू को पन हटाते हैं इसको क्या हटाते हैं तो T is इकल टू क्या होता है के फाई आई आर कॉस फाई अब कॉस ठीटा या कॉस फाई कह सकते हैं क्या कुछ भी कह सकते हैं टी क्या होता है टॉर को होता है अब यह तो पूरा यह टी क्या है टॉर के अब इसके अंदर के क्या आगया नियत तांक नियत तांक मरलब कॉंस्टेंट नियत तांक यानिकी कॉंस्टे क्या आ गया प्रति पोल इस्टेटर चुम्ब किया फ्लक्स क्या एफ आई प्रति पोल इस्टेटर चुम्ब किया फ्लक्स फ्लक्स की यूनिट किसमें होती है वैब बर में किसमें होती है वैब बर में आई आर क्या है आई आर क्या है रॉट्टर करण्ट है रॉट्टर करण्ट करण्ट की यूनिट क्या होती है एंपियर में होती हमेशा तो रॉट्टर करण्ट कर दिया अब कॉज फाई क्या है कॉज फाई क्या है कॉज फाई या कॉज ठीटा को क्या है ये रॉटर का पावर फेक्टर क्या है कॉज फाई रॉटर का पावर फेक्टर क्या है कॉज फाई रॉटर का पावर फेक्टर है तो इसके बाए तो पावर फेक्टर का हमेशा value क्या होती है R upon Z होती है cause 5 का formula क्या होता है R upon Z power factor का formula होता है यह तो अपन क्या है कि इससे power factor का मान भी निकाल सकते हैं अब इसके आधार पे अपन एक question करते है question आता है कि 1500 rpm गुर्णन गत्ती वाली पांच अस्व सकती की isquiral case motor के torque की गढणा कीजी है question अपन देख लेते हैं क्या question है 1500 rpm गुर्णन गत्ती गुर्णन गत्ती वाली पांच अश्व शक्ती आश्व शक्ती की स्क्वाइरल केज मोटर के टॉर्णन गत्ती वाली पांच अस्व शक्ती वाली कि गढणा की जीए question क्या है कि 1500 rpm वाली गुर्णन गत्ती वाली पांच अस्व शक्ती की स्क्वाइरल केज मोटर के टॉर्क की गढणा कीजीए अब अपन इसमें देख लेते हैं कि क्या क्या दिया हुआ है पंद्रा सो आर्पीम दिया है शॉल कर लेते हैं अपन इसमें क्या दिया है सबसे पहले तो ए नैस दे दिया है पंद्रा सो आर्पीम है ए एच पी दे दिया है नि हॉर्स पावर दे दिया है 5 अब अपनको मोटर के टॉर्क की गढणा करनी है तो टॉर्क का फॉर्मुला क्या होता है बी एच पी इंटु 60 into 735.5 बट्टा 2 πई N S यह अपने पास फॉर्मूला है अब इस फॉर्मूला के अंदर अपन मान रखते हैं तो क्या भी एच्पी तो क्या दे दिया 5 दे दिया into 60 UQ into 735.5 UQ अब अपन 2 into πाई का मान हमें से किता होता है 3.14 या πाई का मान किता होता है 3.14 या 22 बट्टा 7 यह पाई का मान होता है तो पाई का मान अपने रख दिया 3.14 into किता N S किता दे दिया है 1500 अब इसको solve करते हैं अब अपन क्या calculation करते है सबसे पहले करते है 5 into 60 into 735.5 is equal to कितना आया 220650 अब अब अपन नीचे वाली संख्या को करते है 2 into 3.14 into 1500 तो is equal to कितना हो गया 9420 अब अपन इसको divide कर देते हैं कितने से करते हैं 220650 इसका कितना आ गया 23.4 तो इसका solve करने से कितना आ गया 23.42 अब टॉर्क है तो टॉर्क की यूनिट क्या होती है न्यूटन मीटर में तो न्यूटन मीटर में तो ये टॉर्क गयाद करने का फॉर्मूला क्या होता है T is equal to BHP into 60 into 735.5 बटा 2πाई Ns BHP अपने को 5 और स्पावर दी है साथ अपने को फॉर्मूले में अब इसको सौल करते है तो इतना आता है इसमें डिवाइट करते है तो इतना आता है और टॉर्क हम इसा किसमें होता है न्यूटन मीटर में तो अपने पास कोस्चन आ जाता है वी पंदरा सो आर्पी एम कुंडन गति वाली पाच और स्पावर की स्क्वाइरल के इस मोटर क टॉर्क की गढ़ना कीजिए तो अपन यह फोर्मूला रख्या करते हैं पर अपने पास कोस्चन में यह फोर्मूला को सौल करना तो नहीं आता है कोस्चन आता है एम सी क्यूज तो एम सी क्यूज में अपने पास कहीं कहीं बार ऐसा करता है अपने को इसी करने के लिए जैसे 23.42 newton meter उत्तर आए आपने आपने अब उप्षान में यह दे दिता है कहीं-कई तो 23.42 newton meter देगा तो वो क्या है अगर 23.42 न्यूटन कि जगे सिर्फ से इंपर्टेंट है तो गलत यह उम कर देता नग꺼 जिस ACT जो ध्यान रखना है कि जिसके भी व्यक्त को घंडाउनी होती सबसे most important बात यह है कि वह आपने को जैसे प्रतिरोद निकालना होता है तो प्रतिरोद की अम होती यह अपनको ध्यान रखना पड़ेगा करन्ट निकालना है तो प्लाब होती है वल्टे गाला है मरत होती है अब जैसे इसने कोश्चन दे टॉर्क की गड़ना गड़नी तो टॉर्क हमेशा न्यूटन मीटन में होता है तो अपन के उत्तरता आगया 23.42 तो पिछे देगना है कि उसमें यूनिट कौन से लिखी है उस यूनिट वाले कोश्चन एंस्वर में ही अपन को टिक करना है आज की वीडियो यहां पे समात करते हैं फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में